बट विवेक देशपांडे जी, जो बात नीतीश कुमार कह रहे हैं या जो बात खड़गे कह रहे हैं, क्या यह माना जा सकता है कि 2024 में BJP हार सकती है? क्योंकि अभी तो लोग बहुत बड़ी संख्या है और और इंटेलेक्चुअल क्लास भी है, जर्नलिस्टों का भी एक बहुत बड़ा क्लास है, जो ये माने बैठा हुआ कि 2024 में तो कोई लड़ाई है ही नहीं नरेंद्र मोदी के सामने। विवेक जी अनम्यूट
जी।
अनम्यूट कर दीजिए।
करना।
हाँ, हाँ। तो आ, आज अगर आज की स्थिति हम देखते हैं आशुतोष जी, तो BJP की नींव बिल्कुल पक्की है। आ, कहीं भी BJP हिली है आज, ऐसा आज तो नजर नहीं आ रहा है। आ, मैंने इससे पहले भी शायद आपके प्रोग्राम में ये बात कही है कि BJP के चार पक्के पिलर्स हैं। एक मोदी जी का पर्सनैलिटी कल्ट है, दूसरा उनका इलेक्शन मशीनरी है, तीसरा उनका लाभार्थी पॉलिटिक्स है, चौथा उनका हिंदुत्व राष्ट्रवाद का नैरेटिव है। ये इनके लेजिटिमेट पिलर्स है चार। और पांचवा उनका जो पिलर है, जो इलेजिटिमेट पिलर है, वो है इंस्टीट्यूशंस का जो मिसयूज वो करते हैं अपोजिशन के खिलाफ वो। तो ये पांच जो फैक्टर्स है वो आज भी BJP के पक्ष में बहुत स्ट्रांग है। अब इनमें से तीन जो फैक्टर्स है उसको कांग्रेस ने चैलेंज देना शुरू कर दिया है। मतलब मोदी जी का जो पर्सनैलिटी कल्ट है उसके खिलाफ राहुल गांधी का इमेज, उसका रीब्रांडिंग करके उसको एक जो टीना फैक्टर, बिल्कुल ही कंप्लीटली टीना फैक्टर काम कर रहा था मोदी जी के फेवर में, वो उतना अभी स्ट्रांग नहीं रहा। राहुल गांधी एक चैलेंज के रूप में उभर कर आ रहे हैं। से बात बशर्ते कि वो एक कंटिन्यूटी रखते हैं इसमें और आने वाले पंद्रह महीने में ये जो उनका इमेज है उसको बरकरार रखने में वो का, कामयाब होते हैं। दूसरा, इलेक्शन मशीनरी का जहां तक सवाल है, उनका हाथ से जोड़ो हाथ वाला जो कैंपेन है वो दस लाख बूथों तक पहुंचना चाहता है। वो अगर वो सक्सेसफुली कर लेते तो उस फ्रंट पर भी कांग्रेस अच्छा परफॉर्म कर सकती है। हालांकि BJP को मात देने वाली बात अभी भी नहीं है, लेकिन काफी BJP से बहुत कुछ वो अपनी तरफ कर सकती है एडवांटेज। और तीसरा जो है लाभार्थी पॉलिटिक्स, उसका तो आप कुछ कर नहीं सकते, वो तो सरकार के हाथ में है, तो वो आप उस, उसका जवाब आपके पास कुछ है नहीं। इंस्टीट्यूशंस का जवाब आपके पास कुछ है नहीं। नैरेटिव जो है हिंदुत्व राष्ट्रवाद, उसको आपने चैलेंज करना शुरू कर दिया है। आपने लव वर्सेस हेट का जो कैंपेन नैरेटिव भारत जोड़ो यात्रा के थ्रू आपने शुरू किया है, उसको भी आपको बहुत पुरजोर तरीके से आगे ले जाना होगा। तो ये तीन फ्रंट्स पर तो आप BJP को चैलेंज कर सकते हैं। अब रही बात अलायंसेस की, तो आज की तारीख में अपोजिशन लगता है दो कैंप्स में बटी हुई है। एक तो कांग्रेस के साथ में जो जो लोग हैं, कम्युनिस्ट पार्टीज है, शिवसेना है, आरजेडी, उसके बाद में जेडीयू, डीएमके, ये सारी पार्टी आज कांग्रेस के साथ में दिख रही है। और बाकी जो अपोजिशन पार्टीज है वो अपना एक अलायंस बनने की एक स्थिति में शायद वो अपने आप को देख रहे हैं। मतलब आम आदमी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, बीजेडी का पता नहीं, वो तो जिस तरफ हवा बहेगी शायद उस तरफ जाएगी। वाईएसआर भी कांग्रेस की तरफ से नहीं है। तो ये ये दो, दो जो अलग अलग फ्रंट्स हम अपोजिशन में देख रहे हैं, ये हो सकता है कि मतलब कोशिश अगर करते हैं सारे मिलकर तो एक बड़ा फ्रंट बन सकता है। और कांग्रेस ने बड़ा फ्रंट संभाला है। मतलब मुझसे पहले राजीव जी ने जो कहा, मैं उनसे थोड़ा सा इस मामले में सहमत नहीं हूँ। कांग्रेस का जो रिकॉर्ड है वो वाजपेयी सरकार के पहले वाला जो रिकॉर्ड है वो खराब है। वो अपने अलायंस पार्टनर के साथ में जो भी उनका रिकॉर्ड रहा है या फिर अपोजिशन के साथ में उनका जो रिकॉर्ड रहा है वो अच्छा नहीं है। लेकिन यूपीए के दो जो टेन्योर्स रहे उसमें उन्होंने अपने अपोजिशन मतलब जो उनके अलायंस पार्टनर्स हैं उनके साथ में उनका व्यवहार अच्छा रहा। जो वाजपेयी सरकार के दौरान भी बीजेपी का उनके अलायंस पार्टनर के साथ में अच्छा व्यवहार रहा। लेकिन बीजेपी का जो मोदी सरकार आने के बाद जो अपने अलायंस पार्टनर के साथ में व्यवहार है उसके चलते मुझे नहीं लगता आज की जो अपोजिशन पार्टीज है वो कहीं भी सिर्फ वो सीबीआई ईडी के डर से शायद बीजेपी से दूर रहे, इतना हो सकता है। लेकिन बहुत प्यार से वो बीजेपी के साथ में चले जाए, इस तरह की कोई भी अपोजिशन पार्टी शायद आज नहीं बची है। इसलिए बीजेपी को अलायंस बनाना, प्री पोल अलायंस बनाना बहुत मुश्किल है। ये हो सकता है कि अगर 250 सीटें बीजेपी के आ जाए तो बीजेपी बहुत आसानी से बाकी सीटें जोड़कर अपना सरकार बना लेगी। लेकिन 225 अगर बीजेपी 225 पर बीजेपी अगर सीमित रहती है तो फिर कांग्रेस लेड जो अलायंस है उसको चांस है, बशर्ते कि कांग्रेस लेड अलायंस बनता है। और आज भी देखिए ग्यारह ग्यारह करोड़ बारह करोड़ कांग्रेस के वोट से, आप सीटों की संख्या पर मत जाइए, लेकिन लोग इतनी तादाद में अगर कांग्रेस को इतनी गिरी पड़ी हालत में भी वोट दे रहे हैं तो जो अपोजिशन पार्टीज है उनको ये बात को समझना होगा कि आज भी इतनी बड़ी तादाद में कांग्रेस के साथ लोग हैं। कांग्रेस के साथ टैक्टिकल अलायंसेस बनाने से उनका भी फायदा है, कांग्रेस का भी फायदा है। अब कांग्रेस ने पूरे 500 550 सीट पर इलेक्शन लड़ना चाहिए क्या, ये एक सवाल है। जयराम रमेश ने शायद आपके ही साथ जो साक्षात्कार उन्होंने किया था उसमें उन्होंने कहा था कि अगर अपोजिशन ये चाहती है कि हम 200 सीटों पर सीमित हो जाए तो बिल्कुल इस तरह का कोई अलायंस नहीं होगा, लेकिन हो सकता है कि आप 300 सीटों पर कोशिश करें, आप फोकस करें 300 सीटों पर। और जैसे कि अभी उत्कर्ष जी ने कहा कि उत्तर प्रदेश में भी आप सिलेक्टिव सीटें सीटों पर कोशिश करें और उसमें से आपका स्ट्राइक रेट 100% हो, इसकी कोशिश करें। 300 सीटों पर अगर आप फोकस करते हैं और आपका स्ट्राइक रेट आप सत्तर अस्सी प्रतिशत रखने की कोशिश करें, सारे रिसोर्सेस आप वहीं लगा देंगे, सारी ताकत वहीं लगा देंगे, तो हो सकता है कि आपका गेन जो आज आपकी बावन सीटें हो सकता है आप सौ के ऊपर चले जाए, सवा सौ तक चले जाए। आपका सवा सौ तक चले जाना मतलब बीजेपी का कम से कम पचास साठ सीटों का नुकसान है, और बाकी जो अपोजिशन पार्टीज है उनका अलायंस होता है तो उसमें भी बीजेपी का नुकसान होगा। तो ये सारा गणित किस तरह से बैठता है और किस तरह से, अच्छा पोस्ट पोल अलायंस भी हो सकता है, अगर सारी पार्ट अपोजिशन पार्टीज मान लीजिए कि एक साथ नहीं आती है तो पोस्ट पोल भी आ सकती है।
मायावती जैसे फॉर एग्जांपल अभी आज प्रेशर में है, लेकिन क्या वो परपेचुअली आउट ऑफ कॉन्टेस्ट रहेगी? वो भी तो सोच रही होगी कभी ना कभी मुझे अपने आप को एक्सप्रेस करना है, अपने आप को इस कंपटीशन में, इस कॉन्टेस्ट में लाना है। तो हो सकता है कि her moment would be for would be in this election in 2024। हो सकता है कि 2024 में कोई पोजीशन ले ले, तो उनका भी एक अच्छा वोटर बेस है, वो इनके साथ आ जाता है।
जी।
तो कोई कोई इस बात में कोई डाउट नहीं कि अपोजिशन जो है वो they stand a strong chance of forming a government in 2024।
बट
लेकिन वो यूनिटी होती है कि नहीं, और कौन से ऐसे अनफोर्सिन फैक्टर्स है जो हमें आज पता नहीं है, वो अनफोर्सिन फैक्टर्स अगर सामने आते हैं, वो बीजेपी बीजेपी के पक्ष में जाते हैं या बीजेपी के अगेंस्ट में जाते हैं, हमें पता नहीं।
ठीक है,
चाइना फैक्टर किस तरह से प्ले आउट करता है, जैसा 2019 फैक्टर जी जी, तो फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट है, इतना ही मुझे कहना है।
ठीक है विवेक जी, उस, उस पर बाद में बात करते हैं जी, उस, उस, उस पर बाद में बातचीत करेंगे, जो अभी तभी चुके अलायंसेस के ऊपर बातचीत कर रहे हैं। बट कार्तिकेय यहाँ पे हाँ, हाँ।
जी जी।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।